बास्मती चावल भारत में सबसे ज़ादा पॉपुलर चावल की प्रजाती है। साउतेशय में भी इसे खूब खाया जाता है। आमतोर पर खुश्बू और स्वाद के कारण लोग इस चावल को बहुत पसंद करते हैं। कुछ लोग बास्मती चावल को इसली भी पसंद करते हैं क्योंकि इसके दाने लंबे और खिले-खिले होते हैं। जिसके कारण ये देखने में भी खुबसूरत लगते हैं। मगर क्या आपने कभी सोचा है की बास्मती चावल हल्दी भी होते हैं या नहीं। अलग-अलग किस्म के चावलों की अलग-अलग खूबयां भी होती हैं इसके अलावा ये चावल वाइट और ब्राउन दोनों तरह के पाई भी जाते हैं तो आईए इस वीडियों में जानते हैं कि बास्मती चावल में मौजूद तत्व आपके लिए फाइदेमंद हैं या न नशकार मैं हूं सुक्रती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वग्ध हैं बास्मती चावल भी कई तरह के होते हैं इसलिए इनके पोशक तत्वों में भी थोड़ी बहुत भिन्नता होती हैं मगर आमतर पर सभी बास्मती चावल में काब्स और कैलरीज की मात जादा होती है इसके अलावा इनमें फॉलेट थाइमीन और सेलेनियम भी मौजूद होते हैं अगर आप एक कप पकाए हुए बास्मती चावल खाते हैं तो इससे आपको मिलती है 210 कैलरीज 45.6 ग्राम काब्स 4.4 ग्राम प्रोटीन 5.5 ग्राम फैट 399 मिलीग्राम सोडियम इ 15% नियासिन 12% कॉपर 11% आयरन 9% विटामिन बी 6 वैसे तो बास्मती चावल में बहुत कुछ ऐसा नहीं होता जो अन्य चावलों से अलग हो लेकिन इस प्रजाती के चावल में आर्सेनिक की मात्रा कम होती है आर्सेनिक एक ऐसी धातु है जो जादा मात्रा में खाय जाने प चावलों की अपेक्षा बास्मती चावल में कम आर्सेनिक होता है हलाकि ब्राउन बास्मती चावल में आर्सेनिक की मात्रा वाइट बास्मती से जादा होती है वहीं आपने अक्सर हेल्थ एक्सपर्ट और डाइटीशिंस को यह सला देते वे सुना होगा कि होल ग्रेन सेहत कि होल ग्रेंस में एंटी इंफ्लिमेटरी गुण भी होते हैं अगर आप बास्मती चावल की बात करें तो इसे रेगुलर खाने में कोई बुराई नहीं है लेकिन ध्यान रहें कि अगर आप रोजाना बास्मती चावल खा रहे हैं तो एक कटोरी से जादा ना खाए फिलहाल इस वीडियो में इतना हैं वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें